हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएसबी भर्ती 2020 के बारे में, जो कि Sashastra Seema Bal के अंतर्गत होने जा रही है। पोस्ट है कांस्टेबल ड्राइवर, सफाई वाला एंड अदर्स, जिनके लिए 1522 वैकेंसीज निकली है। जी हाँ दोस्तों, एसएसबी के अंतर्गत 1522 वैकेंसियों पर भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कम से कम दसवीं पास होना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, दसवीं पास के लिए बड़ा मौका है। दोस्तों, अगर आप भी दसवीं पास हो और आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा इन पोस्ट का eligibility criteria, age limit, selection process, application fees, salary package, और जानना होगा आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये कंप्लीट Details आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, ये आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। यह भर्ती Sashastra Seema Bal government of India ministry ministry of home affair के अंतर्गत होने जा रही है। इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से, नेपाल से और भूटान से कैंडिडेट मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए सैलरी की, तो इस भर्ती के अंतर्गत आपको सैलरी मिलने वाले है लेवल थ्री के हिसाब से इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये पर मंथ। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज निकली है, जो कि इस प्रकार है। कांस्टेबल ड्राइवर मेल के मेल कैंडिडेट के लिए पाँच सौ चौहत्तर वैकेंसीज निकली है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए इक्कीस वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल Veterinary के लिए एक सौ इकसठ वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल आया फीमेल के लिए पाँच वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल Carpenter के लिए तीन वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल Plumber के लिए एक वैकेंसी निकली है। कांस्टेबल Painter के लिए बारह वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल Tailor के लिए बीस वैकेंसीज निकली है। कांस्टेबल Cobbler के लिए बीस वैकेंसी निकली है। कांस्टेबल Gardner के लिए नौ वैकेंसीज निकली है निकली है। कांस्टेबल Cook Male के लिए दो सौ बत्तीस वैकेंसी निकली है। कांस्टेबल Cook Female के लिए छब्बीस वैकेंसीज, कांस्टेबल वाशर में Washerman Male के लिए बानवे वैकेंसीज, कांस्टेबल Washerman Female के लिए अट्ठाईस वैकेंसीज और यहाँ पर पिछहत्तर वैकेंसी निकली है। कांस्टेबल कांस्टेबल Barber Male के लिए, कांस्टेबल Barber Female के लिए बारह वैकेंसी, कांस्टेबल Safaiwala Male के लिए नवासी वैकेंसीज, कांस्टेबल Safaiwala Female के लिए अट्ठाईस vacancies, constable water carrier male के लिए एक सौ एक vacancy, constable water carrier female के लिए बारह वैकेंसीज, कांस्टेबल वाटर मेल के लिए एक वैकेंसी निकली है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। अप्लाई करने के लिए कांस्टेबल ड्राइवर पोस्ट के लिए मेल पोस्ट के लिए इक्कीस से सैंतीस सत्ताईस साल का होना ज़रूरी है और एजुकेशन में दसवीं पास होना ज़रूरी है और साथ ही साथ ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना ज़रूरी है। कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन में दसवीं पास वो भी साइंस के साथ होना ज़रूरी है और साथ ही साथ लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स का आपके पास सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। कांस्टेबल Veterinary के लिए अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और एजुकेशन में दसवीं पास होना ज़रूरी है, वो भी साइंस के साथ, और साथ ही साथ एक साल का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। कांस्टेबल आया फीमेल के लिए अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए साइंस के साथ दस दसवीं पास होना ज़रूरी है और फर्स्ट एड एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। साथ ही साथ एक साल का एक्सपीरियंस भी आपके पास होना ज़रूरी है। कांस्टेबल Carpenter, Plumber और Painter के लिए अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दसवीं पास होना ज़रूरी है, दो साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, एक साल का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है और दो साल का डिप्लोमा होना ज़रूरी है और साथ ही साथ ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई होना ज़रूरी है। अब बात आती है कांस्टेबल कुक, वॉशरमैन, बार्बर, सफाई वाला, वाटर कैरियर, वाटर Tailor और Gardner और Cobbler के लिए। इनके लिए अट्ठाईस से तीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दसवीं पास, दो साल का एक्सपीरियंस, एक साल का सर्टिफिकेट और दो साल का डिप्लोमा और ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई और मल्टी स्किल्ड कैंडिडेट होना ज़रूरी है। दोस्तों, अब बात आती है कि अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर कितनी एप्लीकेशन फ़ी जमा करानी होगी। अनरिजर्व्ड, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट को सौ रुपये जमा कराने होंगे, जबकि एससी एसटी कैटेगरी कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पर कोई भी आवेदन शुल्क जमा नहीं कराना होगा। ये कैटेगरी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए बिना किसी आवेदन शुल्क के अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी जमा हो सकती है online, net banking, credit card, debit card या चालान के द्वारा। यहाँ दोस्तों, इनके आधार पर आप एप्लीकेशन फ़ी जमा करा सकते हो। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot S S B R E C double T dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, इसी ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन आसानी से कर सकते हो।
दोस्तों, ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन का लिंक ओपन करके इस भर्ती के लिए डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं रेगुलर बेसिस पर।